इस वक्त बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद दोनों को संयुक्त रूप से राज्यपाल सत्यपाल मलिक संबोधित करेंगे, अभिभाषण अपना पढ़ेंगे। दरअसल इस अभिभाषण में होता यह है कि राज्य ने अब तक विकास से जुड़े कौन कौन से काम किए हैं और कौन कौन से वो बड़ी योजनाएं या बड़े काम है जो विकास के रास्ते पर बिहार को ले जाने में मददगार साबित हो रहे हैं। इन तमाम बातों का उल्लेख होता है, जिक्र होता है। साथ ही साथ राज्यपाल ये अनुरोध भी करते हैं कि विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों ही सदन की गरिमा को बनाए रखे और जो मुद्दे हैं इस बार बजट सत्र में वो जनता से जुड़े जरूर उठें, ताकि उन मुद्दों पर बातचीत हो सके, एक सकारात्मक बातचीत हो सके और बातचीत के बाद समस्या का समाधान भी निकल सके। तो ये लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं बिहार विधानमंडल से। आपको बता दें कि ये बजट सत्र काफी लंबा रहने वाला है, जिसमें 24 बैठकें होंगी और 14 छुट्टियां होंगी और उम्मीद है कि इस लंबे सत्र में जनता से जुड़े मुद्दों पर बातचीत हो और उन समस्याओं का भी समाधान निकल सके। हालांकि विपक्ष के पास इस बार मुद्दे काफी ज्यादा हैं और विपक्ष का ये कहना है कि अगर हमारी बातें नहीं सुनी गई या फिर हमें संतोषजनक जवाब नहीं मिला तो फिर हम हंगामा करेंगे, सदन नहीं चलने देंगे। लेकिन सवाल ये भी है कि सत्ता पक्ष की ओर से यानी सरकार की ओर से जो जवाब मिले उसे धैर्य से सुने अगर विपक्ष, तो हो सकता है कि ये जो सदन है इसमें जो मुद्दे या बातचीत जो उठेंगे, किए जाएंगे, वो एक सकारात्मक तरीके से होंगे। और इसी उम्मीद के साथ इस बार इस सत्र की शुरुआत हुई है। और इस सत्र से पहले आपको याद है कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने न्याय यात्रा भी पूरे बिहार में की है और इस न्याय यात्रा में पूरा होमवर्क किया है तेजस्वी यादव ने कि कौन कौन से वो जो सवाल हैं वो सरकार से पूछे जाएं। हालांकि विपक्ष के पास इस बार मुद्दे कई हैं। बजट सत्र से जुड़े कुछ जानकारी हम आपको दे रहे हैं। 4 अप्रैल तक चलने वाले बजट सत्र में कुल 24 बैठकें होंगी। राज्यपाल के अभिभाषण पर वाद विवाद के लिए 2 दिन का समय दिया जाएगा।
राज्यपाल सत्यपाल मलिक को इस वक्त आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो कि अपना अभिभाषण पढ़ेंगे, संबोधित कर रहे हैं संयुक्त रूप से दोनों ही सदनों को। और इसके साथ ही बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है। तो ये पटना से लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं। दरअसल बिहार विधानमंडल में आज से ही बजट सत्र की शुरुआत हो गई। इस वक्त राज्यपाल सत्यपाल मलिक का संबोधित कर रहे हैं संयुक्त रूप से दोनों सदनों को, बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद को। बजट सत्र में सरकार को इस बार विपक्ष की घेरने की पूरी तैयारी है और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार जो बजट सत्र रहेगा वो काफी हंगामेदार रहेगा, क्योंकि विपक्ष के पास कई ज्वलंत मुद्दे इस वक्त हैं जिसको लेकर के सरकार को घेरने का काम विपक्ष करेगी। मसलन 2 दिन पहले रविवार को जो दर्दनाक, शनिवार को माफ कीजिएगा, जो दर्दनाक हादसा हुआ था मुजफ्फरपुर में, वो आप सभी को याद होगा कि किस तरीके से एक बोलेरो गाड़ी ने 9 बच्चों को कुचल डाला था, 9 बच्चों की मौत हो गई थी। और सबसे ज्यादा उस घटना में हैरानी की बात यह थी कि जिस गाड़ी से यह हादसा हुआ था वो दरअसल बीजेपी के एक नेता की गाड़ी बताई जा रही है, मनोज बैठा इनका नाम है। सीधे रूप से विपक्ष ने कह दिया है कि जो मनोज बैठा हैं उनकी जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो, वरना हम सदन से लेकर के सड़क तक हंगामा करेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे। तो ये वो तमाम सवालात हैं जो कि विपक्ष की ओर से पूछे जाएंगे और इसमें सृजन और शौचालय घोटाला का मुद्दा बरकरार रहेगा, जो पिछले भी सत्र की कार्यवाही में सुनने को मिला था। इस बार भी ये मुद्दे गूंज सकते हैं सदन में। कानून व्यवस्था और नियोजित शिक्षकों की जो समस्या थी उसको लेकर के भी विपक्ष के पास सवाल हैं, जो कि इस बार सदन में उठाने की तैयारी में है विपक्ष। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपनी न्याय यात्रा की शुरुआत ही ये कहकर की थी कि इस बार जो सदन में मुद्दे होंगे वो न्याय यात्रा में जो जनता से बातचीत की है तेजस्वी ने, उससे संबंधित मुद्दे होंगे और जनता की समस्याओं को हम रखेंगे।
बिहार विधानमंडल का बजट सत्र आज से शुरू हो गया है राज्यपाल सत्यपाल मलिक के अभिभाषण के साथ, और बजट सत्र जो है वो 24 बैठकें इस बजट सत्र में होंगी। हालांकि 4 अप्रैल तक ये सत्र चलना है, लेकिन इसमें 14 छुट्टियां भी होंगी और 24 बैठकें होंगी, यानी कि 24 दिन बिहार विधानमंडल में कार्यवाही चलेगी और उस दौरान जो है वो लगातार विपक्ष का हंगामा, विपक्ष का गुस्सा, विपक्ष के सवालात सरकार के सामने होंगे, जिसका सामना सरकार को करना पड़ेगा। हालांकि इस बीच सत्ता पक्ष भी ये कह रही है कि हमने भी अपनी ओर से पूरी तैयारी कर ली है, जो भी सवाल पूछे जाएंगे विपक्ष की ओर से उसका हम जवाब देंगे, बशर्ते विपक्ष धैर्य के साथ हमारे जवाब को सुने। और ये जरूरी भी है, अगर किसी समस्या के निराकरण तक पहुंचना है तो सिर्फ सवाल पूछने से ही काम नहीं चलेगा, बल्कि सामने वाले का जवाब भी सुनना पड़ेगा कि आखिर वो क्या सोच रही है इस समस्या को लेकर, क्या कार्रवाई कर रही है समस्या को लेकर। तो लगातार हमारी नजर बनी हुई है बिहार विधानमंडल के बजट सत्र पर, इससे जुड़ी हर अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। और आज जब सत्र की शुरुआत हुई है तो सदन के भीतर की क्या तस्वीरें रहेंगी ये जरूर हम आपको दिखाएंगे। को संबोधित कर रहे हैं राज्यपाल सत्यपाल मलिक।
आवास विभाग द्वारा विभिन्न पेयजल निश्चय योजनाओं का क्रियान्वयन किया गया है। पंचायती राज विभाग द्वारा अब तक 10,544 वार्डों में काम शुरू किया गया है। 1,195 वार्डों में कार्य पूर्ण हो चुका है तथा 2,25,000 घर आच्छादित हुए हैं। लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग द्वारा गैर गुणवत्ता प्रभावित क्षेत्र में अब तक 3,856 वार्डों में कार्य प्रारंभ हुआ है तथा 527 वार्डों में कार्य पूर्ण कर 2,28,000 घरों को आच्छादित किया गया है। इसके अतिरिक्त 767 आर्सेनिक प्रभावित वार्डों, 1,166 फ्लोराइड प्रभावित वार्डों तथा 1,077 लोह प्रभावित वार्डों के लिए योजनाएं स्वीकृत की गई हैं। साथ ही मिनी पाइप जलापूर्ति योजना के तहत 1,615 गुणवत्ता प्रभावित वार्डों में कार्य प्रारंभ हुआ है और 404 वार्डों में कार्य पूरा कर 1,12,000 घरों को आच्छादित किया गया है। नगर विकास और आवास विभाग द्वारा अब तक 1,250 वार्डों में कार्य प्रारंभ किया गया है और कुल 4,72,000 घरों को नल के जल की सुविधा दी गई है।
घर तक पक्की गली नालियां निश्चय के तहत ग्रामीण क्षेत्र में पंचायती राज विभाग द्वारा अब तक 18,308 वार्डों में कार्य प्रारंभ किया गया है, जिसमें से 3,423 वार्डों में कार्य पूर्ण हुआ है तथा 4,29,000 घर आच्छादित हुए हैं। शहरी क्षेत्र में नगर विकास एवं आवास विभाग द्वारा अब तक 3,517 वार्ड में कार्य प्रारंभ किया गया है एवं कुल 16,61,000 घरों को पक्की गली नाली की सुविधा मिली है। राज्य सरकार द्वारा शौचालय निर्माण घर का सम्मान निश्चय के तहत हर घर में शौचालय की व्यवस्था की जा रही है तथा शौचालय के नियमित उपयोग के लिए लोगों को व्यवहार में परिवर्तन लाने हेतु अभियान चलाया जा रहा है। राज्य को खुले में शौच से मुक्त करने के लिए लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान चलाया जा रहा है। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा ग्रामीण क्षेत्र में अब तक 3,517 पंचायतों में कार्य शुरू किया गया है, जिनमें 713 पंचायतें खुले में शौच से मुक्त हो गई हैं तथा 84,15,000 से अधिक घरों को आच्छादित किया गया है। अभी तक 4 अनुमंडल, 33 प्रखंड खुले में शौच से मुक्त हो चुके हैं तथा रोहतास जिला खुले में शौच से मुक्त होने की ओर अग्रसर है। नगर विकास और आवास विभाग द्वारा शहरी क्षेत्र में अब तक कुल 14,08,000 घरेलू शौचालय एवं 1,037 सामुदायिक शौचालय का निर्माण कराया गया है तथा 792 वार्ड खुले में शौच से मुक्त हो गए हैं। अवसर बढ़ें आगे बढ़ें निश्चय के तहत राज्य में 16 बीएससी नर्सिंग कॉलेज, 23 जीएनएम प्रशिक्षण संस्थान, 54 एएनएम प्रशिक्षण संस्थान तथा 33 पैरामेडिकल संस्थान एवं बेगूसराय, वैशाली, सीतामढ़ी, भोजपुर तथा मधुबनी जिलों में 5 नए चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना की जा रही है। अब तक इन संस्थानों के भवन निर्माण हेतु कुल 3,401 करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है। इसके अतिरिक्त राज्य में 31 अभियंत्रण महाविद्यालय, 19 पॉलिटेक्निक संस्थान, 76 सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान एवं 31 महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान चरणबद्ध रूप से स्थापित किए जा रहे हैं। वर्ष 2017-18 में राज्य के पूर्णिया, सहरसा एवं सुपौल जिले में अभियंत्रण महाविद्यालय में शिक्षण सत्र प्रारंभ किया गया है तथा भोजपुर, बांका, वैशाली एवं कैमूर में नए अभियंत्रण महाविद्यालयों के निर्माण की स्वीकृति दे दी गई है। इसी अवधि में राज्य के बक्सर, पश्चिम चंपारण एवं किशनगंज जिले में पॉलिटेक्निक शिक्षक सत्र प्रारंभ किया गया है तथा औरंगाबाद, किशनगंज तथा पश्चिमी चंपारण में नए पॉलिटेक्निक के निर्माण की स्वीकृति दी गई है। वर्ष 2017-18 में 18 सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान खोले गए हैं तथा 7 महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किए गए हैं। राज्य के समग्र विकास में मानव विकास की विशेष भूमिका है। सरकार ने शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया है।
सर्व शिक्षा अभियान के तहत अब तक कुल 21,261 प्राथमिक विद्यालय खोले जा चुके हैं तथा 19,621 प्राथमिक विद्यालयों को मध्य विद्यालयों में उत्क्रमित किया गया है। विद्यालय से बाहर के बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा में लाने के लिए राज्य ने महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। वर्तमान वित्तीय वर्ष में विद्यालय से बाहर रहने वाले बच्चों की संख्या 1% से भी कम रह गई है। प्राथमिक स्तर से उच्च माध्यमिक स्तर में पहुंचने वाले बच्चों का दर वर्ष 2016-17 में 85% हो गया है। छात्र वर्ग कक्ष अनुपात को बेहतर करने हेतु सर्व शिक्षा अभियान के तहत कुल 2,74,000 वर्ग कक्ष का निर्माण किया जा रहा। सभी पंचायतों में एक उच्च माध्यमिक विद्यालय की स्थापना के निर्णय के आलोक में अब तक 2,860 पंचायतों में उच्च माध्यमिक विद्यालय की स्थापना की जा रही है। मध्यान्ह भोजन योजना के अंतर्गत प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों में छीजन रोकने तथा छात्र छात्राओं के उचित पोषण के उद्देश्य से कुल 70,371 विद्यालय आच्छादित हैं, जिनमें प्रतिदिन औसत लाभान्वित बच्चों की संख्या 1 करोड़ 25 लाख है। आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय पटना के अधीन 3 स्वायत्त शासी शैक्षणिक केंद्रों के रूप में Centre for Journalism and Mass Communication, Pataliputra Centre for Economics और सेंटर फॉर रिवर स्टडीज स्थापित किए गए हैं तथा एक अन्य शैक्षणिक संस्थान सेंटर फॉर जियोग्राफिकल स्टडीज की स्थापना की जा रही है। उच्च शिक्षा के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से पूर्णिया, पाटलिपुत्र और मुंगेर विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई है, जिसका संचालन शीघ्र प्रारंभ किया जाएगा। राज्य में विश्वविद्यालय शिक्षकों की त्वरित नियुक्ति हेतु बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग का गठन किया गया है। बिहार की जनता को गुणवत्तापूर्ण चिकित्सीय सुविधाएं सुगम कराने उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार सतत प्रयत्नशील है। राज्य की बुनियादी स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने के साथ साथ आधुनिक चिकित्सा प्रणाली की स्थापना भी की जा रही है। द्वितीय चरण के सुधार के तहत स्वास्थ्य क्षेत्र में विशिष्ट चिकित्सा हेतु आधारभूत संरचना का विकास एवं कुशल मानव संसाधन की उपलब्धता पर काम किया जा रहा है, ताकि लोगों को राज्य में ही आधुनिक चिकित्सा उपलब्ध हो सके। IGIMS में किडनी प्रत्यारोपण की सुविधा आरंभ हो चुकी है। PMCH में भी इसकी स्थापना की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। IGIMS में 120 करोड़ रुपए की लागत से राज्य कैंसर संस्थान की स्थापना की जा रही है और वहां लीवर प्रत्यारोपण की सुविधा भी उपलब्ध रहेगी। स्वास्थ्य क्षेत्र में बेहतर आधारभूत संरचना विकसित करने के लिए राज्य में कुल 252 करोड़ रुपए की लागत से 63 योजनाओं का कार्य पूर्ण किया गया है तथा 614 करोड़ रुपए की लागत से 50 योजनाओं का कार्य निर्माणाधीन है। अब तक प्रखंड स्तर पर कुल 210 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में उत्क्रमित कर स्वास्थ्य सुविधा आमजनों को उपलब्ध कराई जा रही है। मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष के अंतर्गत नए लोगों को शामिल करने के साथ दरों में भी संशोधन किया गया है। वर्ष 2017 में रोगियों के इलाज हेतु 86 करोड़ 16 लाख रुपए के अनुदान की स्वीकृति दी गई है। वर्ष 2017 में अब तक कालाजार के 8,038 मरीज प्रतिवेदित हुए हैं। मुख्यमंत्री कालाजार राहत योजना के अंतर्गत प्रति मरीज 6,600 रुपए की दर से मुख्यमंत्री राहत कोष से 4 करोड़ 23 लाख 25 हजार रुपए का भुगतान किया जा चुका है। मातृ स्वास्थ्य कार्यक्रम को बढ़ावा देने एवं मातृ मृत्यु अनुपात को कम करने के लिए राज्य के 6 चिकित्सा महाविद्यालय तथा 2 सदर अस्पतालों में 100 शैया वाले मातृत्व शिशु स्वास्थ्य विंग के निर्माण की स्वीकृति दी गई है। बिहार की शिशु मृत्यु दर वर्ष 2004-06 में 61 थी, जो वर्तमान में घटकर 38 हो गई है। वर्तमान में राज्य में 40 विशेष नवजात देखभाल इकाई तथा 40 नवजात शिशु स्थिरीकरण इकाई और 553 नवजात देखभाल कक्ष कार्यरत हैं। राज्य में बच्चों का पूर्ण प्रतिरक्षण वर्तमान में बढ़कर 84% हो गया है। राज्य में छूटे हुए बच्चों को प्रतिरक्षित करने के उद्देश्य से नवंबर 2017 से फरवरी 2018 तक 16 जिलों में सघन मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम चलाया जा रहा है। बिहार में वृहद जिला एवं ग्रामीण सड़कों तथा पुल पुलियों का जाल बिछाकर राज्य के सुदूर क्षेत्र से 6 घंटे में राजधानी पटना पहुंचने का लक्ष्य प्राप्त कर लिया गया है और अब इस लक्ष्य को 5 घंटे निर्धारित किया गया है। इसके लिए कार्य योजना बनाकर निर्माण कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। नई आधारभूत संरचना के निर्माण के साथ साथ पथों के अनुरक्षण का भी कार्य किया जा रहा है। प्रारंभ से अब तक कुल 2232 किलोमीटर राष्ट्रीय उच्च पथों तथा कुल 4324 किलोमीटर राज्य उच्च पथों का नवीकरण एवं उन्नयन किया गया। इसके अतिरिक्त 14,000 अधिक वृहद जिला पथों का निर्माण एवं उन्नयन किया गया है। केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय उच्च पथों के चौड़ीकरण और वृहद पुलों के निर्माण की महत्वपूर्ण योजनाओं को स्वीकृति दी गई है और कई पर कार्य प्रारंभ भी हो गया है। विश्व बैंक संपोषित योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय उच्च पथ संख्या 104, 106, 30A एवं 98 के कुल 509 किलोमीटर सड़क के अपग्रेडेशन का काम प्रगति पर है। पुल निर्माण निगम द्वारा अब तक 6,864 बड़े पुलों का निर्माण कार्य पूर्ण किया गया है। पथ अनुरक्षण नीति के अंतर्गत अब तक 5,967 किलोमीटर जिला पथों एवं राज्य उच्च पथों के संधारण का कार्य पूर्ण हो चुका है। राज्य में 34 ROB के निर्माण की स्वीकृति दी गई है, जिसमें 28 का निर्माण पूर्ण हो चुका है तथा शेष 6 का निर्माण कार्य प्रगति पर है। पटना शहर स्थित मीठापुर ROB होते हुए चिरैयाटांड ऊपरी पुल के विस्तारीकरण का कार्य शुरू हो गया है। इसके अतिरिक्त पटना शहर के बेली रोड पर ललित भवन से विद्युत भवन तक लोहिया पथ चक्र का निर्माण कार्य प्रगति में है। गंगानगर पर सुल्तानगंज एवं अगवानी घाट के बीच, बख्तियारपुर ताजपुर के बीच, कच्ची दरगाह बिंदुपुर के बीच, सोन नदी पर दाऊदनगर नासरीगंज के बीच तथा गंडक नदी पर बंगरा घाट तथा सत्तर घाट पथ पर वृहद पुलों का निर्माण कराया जा रहा है। राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों की आधुनिक रामगढ़ ग्रिड का निर्माण पूरा कर लिया गया है। BRGF के तहत निर्माणाधीन 7 ग्रिड उपकेंद्रों में से 6 ग्रिड उपकेंद्रों का निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। इसके अतिरिक्त 47 ग्रिड उपकेंद्रों के संचरण क्षमता में वृद्धि की जा रही है। साथ ही पटना के प्रमुख ग्रिडों की संचरण लाइनों का सुदृढ़ीकरण कार्य पूर्ण किया जा चुका है। वितरण के क्षेत्र में स्पेशल प्लान BRGF के अंतर्गत 2 योजनाएं फेज 1 और फेज 2 स्वीकृत हैं। फेज 1 के तहत 12 उपकेंद्र का निर्माण हो गया है तथा फेज 4 का निर्माण वर्तमान वित्तीय वर्ष में पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही लक्षित सभी 387 पावर सब स्टेशनों के आधुनिकीकरण और नवीकरण का कार्य पूरा कर लिया गया है। फेज 2 के तहत 1090 सर्किट किलोमीटर नए 33 kV line, 4364 circuit kilometre नए 11 kV line के निर्माण का कार्य पूर्ण किया गया है तथा 7618 नए ट्रांसफार्मर लगाए गए हैं। गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के विकास हेतु मुख्यमंत्री नवीन और नवीकरण ऊर्जा कार्यक्रम के अंतर्गत 1000 सोलर पंप लगाए गए हैं तथा 3300 सोलर पंप को लगाने का काम प्रगति पर है। बिहार की लगभग 89% जनसंख्या गांव में निवास करती है और जनसंख्या का लगभग 76% अपनी आजीविका के लिए कृषि और संबद्ध क्षेत्रों पर आश्रित है। कृषि एवं संबद्ध क्षेत्रों के समग्र विकास हेतु राज्य सरकार ने 2008 में पहला और 2012 में दूसरा कृषि रोड मैप लागू किया था। इन कृषि रोड मैपों के तहत मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना तथा मुख्यमंत्री ग्राम बीज योजना के कारण फसलों के बीज की उपलब्धता तथा बीज विस्थापन दर में गुणात्मक सुधार हुआ। इसके फलस्वरूप मुख्य फसलों यथा धान, गेहूं और मक्का के उत्पादन एवं उत्पादकता में दोगुना वृद्धि हुई। नए नए कृषि यंत्र, हरी खाद, वर्मी कंपोस्ट तथा फसल उत्पादन बढ़ाने के कृषि के उन्नतशील तौर तरीकों का बड़े पैमाने पर प्रचार किया गया। कृषि विधि से धान एवं गेहूं का प्रत्यक्षण तथा जीरो टिलेज का विस्तार हुआ। फसल विविधीकरण, बागवानी, मधुमक्खी पालन, वर्मी कंपोस्ट, मशरूम उत्पादन, टिश्यू कल्चर, केला तथा फूल और औषधीय पौधों की खेती के लिए सकारात्मक पहल की गई है। दोनों कृषि रोड मैप की उपलब्धियों से प्रेरित होकर राज्य सरकार ने 2017 से 2022 तक के लिए तीसरा कृषि रोड मैप बनाया है, जिसका शुभारंभ माननीय राष्ट्रपति द्वारा 9 नवंबर 2017 को किया गया।
इस रोड मैप में आगामी 5 वर्षों के लिए 1,54,000 करोड़ की राशि प्रस्तावित की गई है। तीसरे कृषि रोड मैप में राज्य में जैविक खेती को प्रोत्साहन देने के लिए इनपुट अनुदान की व्यवस्था के साथ साथ जैविक कॉरिडोर बनाने हेतु कार्रवाई की जा रही है। सब्जियों के व्यापार को व्यवस्थित करने के लिए राज्य के सहकारी प्रक्षेत्र में के माध्यम से सब्जी संग्रहण, प्रसंस्करण एवं विपणन की त्रिस्तरीय व्यवस्था स्थापित की जा रही है। ड्रेनेज और सीवरेज का परिशोधित जल गंगा नदी में न बहाकर इसका उपयोग खेती में सिंचाई के लिए करने हेतु एक विशेष योजना बनाई जा रही है। इसके अतिरिक्त स्थानीय